नमस्कार दोस्तों सौगत है आपका एक नए वीडियो में मैं हूँ आमर और आप देख रहे हो चैनल टेस्ट एंड ट्रैवल तो आज हम बनने वाले है आदिवशी स्टाइल का चिकन तो उसके लिए हमने क्या क्या लिए है ओ मैं दिखाता हूँ एक किलो चिकन लिया है हल्ली ये घर पे बनाया वो मसाला है सुकानारियल दन्या अद्रक तेज पकता है फ्याज और लहसुन और सौधा नुसर नमग यूज़ करेंगे और ये है सनफ्लॉर आई तो चलिए फिर स्टार्ट करते है आज की रेसिपि अभी लेशुन अध्रक और धनिया का पेस्ट बना के लिए थे लेशुन नाला अध्रक और धनिया इसमें थोड़ा डालेंगे नमक ताकि पेस्ट अच्चे से होती है अध्रक हो पता है आए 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 कर दो चलिए शूरू करते हैं अब इसमें डालेंगे थोड़ा ओई थोड़ा ओई डालना है यह लगब गया है एक टेबल स्पून होगा उससे थोड़ा ता ज्यादा ओईल गराम हो चुगा है अब इसमें डालेंगे थोड़ा ता पैस पबानुस्वार नमक अब अल्दी अब इसमें डालेंगे चिकन अब अरक जो है वो जैसे चिकन पक्टे जाएगा तो अंदर गल जाएगा वह अब शुग्ट इसको 30 मिक्स कर लेते हैं लाकि नमका और जो घंदी डाली है वो इसको चिकन को लग जाएगा तोरी देर तब टिकन को मिक्स करते रहेंगे फिलाते रहेंगे अब इसको ढखे रखेंगे और ढखने के बाद अंदर से अच्छे दर से स्टीम हो जाएगा और चिकन पक जाएगा बहुत ही बड़िया फुश बहा रहे हैं और चिकन अच्छे से पक रहा है पैस जो जाला था वो भी गल रहा है अच्छे से अब इसमें थोड़ी देर के बाद पाने आड़ी करेंगे अब इसमें हम पाने आड़ी करेंगे पानी ग्रेवी के हिसाब से डालना है मतलब कितनी ग्रेवी आप हमें चाहिए उसके हिसाब से अभी पापीश इसको डख्या है अभी अंदर से अच्छा सा पग जाएगो चिकन पग है अच्छा सा पग है जिए अच्छा सा पक है जिए अब ये चिकन हम दूसरे बर्तन में निकल के लिए लेगे अब ये इसमें डालेंगे ओईल तीन टेबल स्पून है इसमें तेज पता अब ये डालेंगे प्यास को अच्छे से पुरिके लेटे अब ये प्यास थोड़ा बुन रहा है आज चाथा अब इसमें अब करेंगे के सावा तुकार हो ताकि ये प्यास के सेथ सब अच्छे साब बुन जाएगे तब इसमें डालेंगे लेटे करेंगे अध्ऱक crear करेंगे तो कि अज़ाइब कि मसाला एक घर पर बनाए वो मसाला है इसमें है लाल मिर्च और बाकी के जो गरम मसाली होते हैं वो सब मिला कि यह मसाला बनाए दाता है ठीका होता है इसको एड़ कर दें कि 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 अब यह मसाला अच्चा सब बुन चुका है इसमें फोड़ा आड़ करते हैं पानी अब कि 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 अब बोखोहाज दिए अे लड़ को बहर हैं और स्वाटनीघ को आसे नद़ी खिए बढे आधार हाग साथने कोई नद़ी कार्टक्रिय कोई ख़गा हाद से अज़ा, तो भफप सिछ नद़ साथने को ओदें टो सुछिए, तो खड़ा हैं तो सबस्टोंसे थादा हैं, तो खड़ी सिएट एगंद अब हमारा चिकन रेडी हो चगा है तो अब यह हमारा आदिवाशी स्टाइल चिकन खाने के लिए बिल्कुल तैयर है थोड़ा सा स्पाइसी होता है और इसकी ग्रेवी होती है वो थोड़ी पतली होती है क्यूंकि यह रोटी के साथ ज्यादा दर खाया जाता है तो दोस्तो आज की रेशीप आपको कैसी लगी एक कमेंट मॉक में जरूर बताना और एक कंटेंड आपको अच्छा लगता है तो चानल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कर सकते हो और ऐसे ही वीडियो आगे चलके आपको देखने को मिलने वाले है तो आज का जो वीडिय वीडियो है करते ही हैं पेंट थैंक्यू सो मच पूरा वीडियो देखने के लिए आप सबका दिल से शुक्रिया तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो